कभी चोटे कत के लिए बुमरा का उड़ा था मजाक। वाली कावाद चरितार्थ की थी उन्होंने ऐसी गेंद फेकी थी कि सिलेक्टर्स ने दातों तले उंगलिया दबा ली थी सिलेक्टर्स को भरोसा नहीं हुआ था कि वह अच्छे तेज गेंद बाज बन सकते हैं जस्पृत बुमरा ने ये बात खुदी बताई थी बुमरा ने यदि आप कटिन मेहनत करते हैं तो आप अपना लच्छ हासिल कर सकते हैं बुमरा ने ये भी बताया था कि वह हमेशा से क्रिकेट का लुपत उठाते रहे हैं जितना हो सकता था वे क्रिकेट खेलते थे बुमरा ने बताया क्रिकेट के लिए मैं हमेशा मैदान जाने के पर बुम्रा ने कहा था किसी भी दूसरे बच्चे की तरह मैंने भी सुरू किया था जैसे बच्चे अपने मौज मस्ती के लिए दोस्तों के साथ किरकेट खेलते हैं तो मेरा भी वही था हाला कि देश के लिए खेलने का सपना मैं बचपन से ही देखता था आप नहीं जानते हैं कि आप वहां पहुँच सकते हैं या नहीं क्योंकि यह देश बहुत बड़ा है इतने सारे लोग खेलते हैं लेकिन अंतता आप जब मंजिल पर पहुँच जाते हैं तो सफर अच्छा हो जाता है बुमरा ने बताया कि बचपन में उनकी हैड बहुत जादा नहीं थी उन्होंने पहली बार टीम में चैन का अपना अनुबाव सेर करते हुए कहा कि सिलेक्टर्स ने मेरी तरब देखा और कहा कि ये दुबला पतला लड़का है उस समय मेरी हैड भी काफी कम थी उन्होंने कहा कि ये क्या करेगा ये तो बिल्कुल भी नहीं कर पाएगा चलो दो गेंद फेक कर दिखाओ जैसे ही मैंने पहली गेंद फेकी उनका रियक्शन बदल गया वो बोले अरे हमने ऐसी उम्मीद नहीं की थी हमने नहीं सोचा था कि ये इतनी जल्दी और तेज गेंद बाच फेक पाएगा